नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ एक प्याज की मदद से घर पर ही हटाएं मस्से। मस्से अगर गर्दन के पीछे हों या कोई ऐसी जगह हो जहाँ सबकी नज़र नहीं जाती तो लोगों के लिए ये चिंता का विषय नहीं होता, लेकिन कई बार मस्से चेहरे के ऐसी जगह पर होते हैं जहां से वो दूसरों को आसानी से दिख जाते हैं। ये मस्से दिखने में अच्छे नहीं लगते, कई बार ये मस्से कैंसर का रूप भी धारण कर लेते हैं। तो ऐसी स्थिति में अच्छा है कि आप मस्सों को हटा दीजिए। इस हमारे वीडियो में हम मस्से को हटाने के लिए प्याज का नुस्खा बता रहे हैं दोस्तों, जो कि रामबाण इलाज है एक, जिसे आप घर में आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। मस्से हटाने के घरेलू उपाय के बारे में हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। अगर आपको जन्म के समय से ही कोई मस्सा है तो ये अहानिकारक है, लेकिन मस्से जन्म के बाद हुए हैं या बड़े होने पर हुए हैं तो समय बीतने के साथ ये कैंसर का रूप धारण कर सकते हैं। अगर ये मस्से किसी इंसान को तीस की उम्र के बाद होते हैं तो कैंसर होने का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है। अगर शरीर के किसी भी मस्से से खून निकले तो इसे नज़रअंदाज न करें। मस्सों में होने वाली खुजली को भी हल्के में ना लें। इन स्थितियों में एक बार चिकित्सक से ज़रूर मिलना चाहिए और वर्तमान में जब कैंसर काफ़ी सामान्य बीमारी होते जा रही है तो चिकित्सक से मिलने में कोई बुराई नहीं है। क्यों होते हैं ये मस्से? पैदा होने के बाद होने वाले मस्सों का मुख्य कारण इन्फेक्शन है। इन मस्सों का कारण पिपिलोमा नाम का वायरस है। त्वचा पर पेपिलोमा वायरस के कारण छोटे खुरदरे कठोर दाने उभर आते हैं, जिसे मस्सा कहते हैं। सामान्य तौर पर मस्से काले और भूरे रंग के होते हैं, लेकिन कई बार ये त्वचा के ही रंग के होते हैं, जिस कारण लोगों को ये जल्दी दिखाई ही नहीं देते हैं और इस कारण लोग भी इनके बारे में परवाह नहीं करते हैं। मस्से आठ से बारह प्रकार के होते हैं, जिनसे आप मेडिकल ट्रीटमेंट या कुछ घरेलू उपचारों द्वारा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं, लेकिन स्थिति गंभीर होने पर डॉक्टर को तुरंत दिखाना चाहिए। ना काटें ना फोड़ें। कुछ लोग मस्सों को हटाने के लिए उसे कटवा देते हैं या घर पर ही खुद से काट व फोड़ लेते हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। मस्से को काटने और फोड़ने के कारण मस्से के वायरस का शरीर के अन्य हिस्सों में भी जाने का खतरा होता है, जिससे और मस्से हो जाते हैं। कई बार तो मस्से का वायरस एक आदमी से दूसरे आदमी की त्वचा पर भी चला जाता है दोस्तों। तो ऐसे करें प्याज का इस्तेमाल। प्याज हर तरह से हमारे लिए फ़ायदेमंद है। खाने से लेकर इसके रस को लगाने तक के फ़ायदे हैं। मस्सों के लिए तो यह रामबाण है। मस्सों को हटाने के लिए लगातार 20 से 30 दिनों तक प्याज के रस को मस्से में लगाएं। जब समय मिले तब प्याज को काट कर मस्सों पर रगड़ें। दिन में दो तीन बार ऐसा करने से प्याज के रस में मस्सों का वायरस मर जाता है और मस्से जड़ से ख़त्म हो जाते हैं दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, हम आज आप सभी के लिए एक ऐसी औषधि लेकर के आए थे जिसके माध्यम से आप अपने मस्सों को दूर कर सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।